नमस्कार, मुंबई मीडिया में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम अभिषेक तिवारी है। अभी हम राबड़ी आवास पर मौजूद हैं। यहाँ पर देखिए राबड़ी आवास, ये दिखा रहे हैं आपको राबड़ी आवास का नज़ारा। यहाँ पर कोई भी आपको अभी समर्थक नज़र नहीं आएंगे, किसी भी प्रकार का कोई उत्साह वाला माहौल आपको नज़र नहीं आएगा। हालांकि गिनती शुरू कर ली गई है। आपको हम जानकारी देंगे कि आखिरकार कौन आगे चल रहा है, कौन पीछे, कहाँ से। लेकिन उससे पहले आप ज़रा सुनिए कि लालू प्रसाद यादव जब सुबह सुबह मीडिया से मुखातिब हुए तो उन्होंने क्या कुछ कहा है।
बस एक मिनट सर, एक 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 बात सर खाली कह, कह दीजिए कि ये चुनाव में क्या रिजल्ट होने वाला है।
एक मिनट। क्या रिजल्ट होने वाला है बस।
एक मिनट खाली, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक हाथ हाथ हटाइए।
तो ए, एक अरे हटिए ना भाई।
हाँ बस खोलिए ना भाई। जी आपको क्या लग रहा है Lalu Yadav कि जो स्थिति बन रही है
बस बस आज आज जो गिनती हो रही है उसको लेकर आपका क्या कहना है, क्या अनुमान है, क्या कहेंगे?
गिनती हो रही, तेजस्वी जी पहुंचे हुए हैं वहां पर दरभंगा।
जगता भाई को भेजे हैं वहाँ गए हैं, जीतेंगे हम लोग दोनों।
क्या कहना है? जीत होगी आप लोग की दोनों सीट।
दोनों सीट जीतेंगे।
सर रिजल्ट सर आने वाला है सर, कितना अनुमान है सर?
तो RJD के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव के अनुसार दोनों सीटें RJD जीतती हुई नजर आ रही है। हालांकि देखना है गिनती के बाद पर क्या नतीजे सामने आते हैं, लेकिन जिस प्रकार से अभी गिनती जारी है उसके अनुसार सबसे पहले पोस्टल बैलेट की गिनती की गई और उसके उसमें सबसे आगे कुशेश्वर स्थान से RJD है। RJD के खाते में आठ मत गए हैं, वहीं जदयू के खाते में पाँच मत और सात मत निरस्त कर दिए गए हैं किसी कारणवश। लेकिन जिस प्रकार से अभी गिनती लगातार जारी है, पोस्टल बैलेट में RJD अच्छा खासा बहुमत यानी कि आठ मत के साथ अभी कुशेश्वर स्थान सीट से आगे चल रही है। आपको बता दें कि पोस्टल बैलेट की गिनती को लेकर RJD की तरफ से पहले ही शंका जाहिर किया गया था और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने चुनाव आयोग से यह आग्रह किया था कि पोस्टल बैलेट और ईवीएम की गिनती एक साथ एक कमरे में की जाए, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इस बात को दरकिनार करते हुए पोस्टल बैलेट की गिनती अलग कमरे में कुशेश्वर स्थान में करवाई है। और इन तमाम बातों के अंदेशा पर तेजस्वी यादव खुद पहले ही कुशेश्वर स्थान में डेरा जमाए हुए हैं ताकि जनता के द्वारा मिले जनादेश का किसी भी प्रकार से अपमान न किया जाए, किसी भी प्रकार से चोरियां न की जाए, इसका आरोप लगाते हुए तेजस्वी यादव कुशेश्वर स्थान, वहीं जगदानंद जो RJD के प्रदेश अध्यक्ष हैं जगदानंद सिंह, उन्हें Tarapur की कमान दी गई है। देखना है नतीजे क्या होते हैं, किस प्रकार से कौन आगे चलेगा, क्या होगा, हर एक पल पल की अपडेट हम अपने चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल ये राबड़ी आवास का नज़ारा और राबड़ी आवास के बाहर भी कुछ खास नज़र नहीं आ रहा है। महज मीडिया कर्मियों के अलावा यहाँ पर एक भी समर्थक वैसे नज़र नहीं आ रहे हैं। देखना है आगे क्या कुछ और होता है। फिलहाल हर एक अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.